omshanti. पंद्रह जनवरी के श्रोतान में आप सबका स्वागत है। अनादि स्वरूप जो हमारा है, वो हमारा ओरिजिनल स्वरूप है। ये फ़िज़िकल स्वरूप जो आपको दिख रहा है, ये एक लिमिटेड स्वरूप है, लेकिन अनादि स्वरूप हमेशा का स्वरूप है हमारा, जो कि हमें इन दो आँखों से दिखता नहीं है, लेकिन एक स्पिरिचुअल स्वरूप, एक स्पिरिचुअल फॉर्म जो हमारी एक्चुअल फॉर्म है, उसके बारे में परमात्मा कहते हैं कि अगर उस फॉर्म में अगर हम टिक जाएँ तो ऑटोमेटिकली हम हल्के हो जाएँगे और सारी परिस्थिति को हम पार कर लेंगे और सक्सेसफुल बन जाएँगे। तो परमात्मा कहते हैं आज के वरदान में, अनादि स्वरूप की स्मृति द्वारा संतुष्टता का अनुभव करने वाले और कराने वाले सन्तुष्टमणी भव। अपने अनादि और आदि स्वरूप, अनादि स्वरूप हो गया हमारा निराकार स्वरूप की पॉइंट ऑफ़ लाइट, शून्य, कुछ भी नहीं, और आदि स्वरूप मतलब देवता स्वरूप, जो हमारे गुण हैं, शक्तियाँ हैं, सब कुछ हमारे अंदर प्रसन्नता है, संतुष्टता है, को स्मृति में लाओ और उसी स्मृति स्वरूप में स्थित हो जाओ तो स्वयं भी स्वयं से संतुष्ट रहेंगे और औरों को भी संतुष्टता की विशेषता का अनुभव करा सकेंगे। स्वयं स्वयं से संतुष्ट और औरों को भी संतुष्टता की विशेषता का अनुभव करा सकेंगे। लेकिन अगर हम उस स्वरूप में नहीं रहेंगे तो हम कलयुगी स्वरूप में रहेंगे या हम विकारी स्वरूप में रहेंगे या तो फिर हम शूद्र स्वरूप में रहेंगे, जिसको हम कहते हैं, तो ना खुद संतुष्ट ना और को संतुष्ट करा पाएँगे। असंतुष्टता का कारण होता है अप्राप्ति। और अगर हम ब्राह्मण लोग घड़ी घड़ी बीच बीच में फ़िज़िकल प्राप्तियों के पीछे जाएँगे तो ऑटोमेटिकली असंतुष्टता हमारे अंदर जागृत होगी। आपका स्लोगन है, पाना था वो पा लिया। किसको पाना था? परमात्मा को पाना था, परमात्मा के द्वारा ज्ञान पाना था, उसको हमने पा लिया। बाप का बनना अर्थात वर्षे का अधिकारी बनना। ऐसी अधिकारी आत्माएँ सदा भरपूर संतुष्ट मणि होंगी। पाना था सो पा लिया, ये स्लोगन के अनुसार अगर हम चलें तो इसको स्मृति में रखें, विस्मृत ना हो तो हम आगे परमात्मा के साथ में बने रहेंगे, जुड़े रहेंगे, प्रेम में लीन रहेंगे और संतुष्टमणि आत्मा सदा के लिए रहेंगे। इसको और गहराई से जानने के लिए आप brahmakumaris सेंटर में ज़रूर जाइए। omshanti.